हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है तनवीर ट्यूटोरियल में। दोस्तों अगर आप अर्थ डिस्ट्रक्शन से रिलेटेड मूवीज़ पसंद करते हैं तो ये जो मूवी मैं आपके लिए लेके आया हूँ ये one of the best movie है, जिसको आप चाहेंगे, जो आपको अच्छी ज़रूर लगने वाली है। तो इस मूवी को मैं पूरा आपको डिटेल में बताऊंगा, एक्सप्लेन करूंगा पूरी मूवी और शॉर्ट में आपको स्टोरी बताऊंगा। अगर आप देखना नहीं चाहते हैं और शॉर्ट में स्टोरी जानना चाहते हैं या फिर आप मूवी का जस्ट समरी चाहते हैं तो वो सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। साथ में मैं दूंगा मूवी का रिव्यू कि आपको देखनी चाहिए कि नहीं देखनी चाहिए, वो सारी जानकारी भी मिल जाएगी। तो दोस्तों मोर डिटेल्स आपको मिलेंगी मेरा telegram चैनल पे, इसलिए मेरा telegram चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है, उसको भी ज्वाइन कर लीजिए। साथ ही मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्लिक कर लीजिए बेल बटन पे, ताकि जो भी मैं वीडियोज़ आपको दूँ उसके नोटिफिकेशन डायरेक्ट आप तक पहुँच जाए। तो दोस्तों मूवी का नाम है Greenland. अगर मैं मूवी की बात करूँ, आईएमडीबी रेटिंग जो है six point four I M D B rating है आउट ऑफ टेन, यानी कि मूवी देखनी चाहिए, अच्छी मूवी है तो इस मूवी को आप देख सकते हैं। उसके अलावा मूवी की अगर रन लेंथ देखें तो एक घंटे उनसठ मिनट यानी कि वन आवर फिफ्टी नाइन मिनट्स है, ज़्यादा नहीं है। ये मूवी कैसे निकल जाएगी आपको पता ही नहीं चलेगा। मूवी शुरुआत होती है, चलती रहती है धीमे धीमे मूवी, लेकिन मूवी कहीं पे आपको बोर नहीं करने वाली है। तो इसलिए ये मूवी वन टाइम वॉच है, आप इसको एक बार ज़रूर दे सकते हैं। अब मूवी की शुरुआत कहाँ से होती है दोस्तों, यहाँ पे अगर मूवी की मैं कास्ट की बात करूँ तो मूवी की कास्ट में अगर मैं दे देखूँगा तो मूवी की कास्ट कहाँ पे है, यहाँ पे दिखाते हैं। तो मूवी की कास्ट में कुछ बड़ा नाम है, जेके gerard butler है, जो कि जॉन गैरेटी का ना अभिनय निभा रहे हैं। वहीं पे हम देखें एलिसा गैरेटी, साथ में नथन गैरेटी, ये तीन जो हैं ये मेन कैरेक्टर हैं इस मूवी के, क्योंकि ये हस्बैंड वाइफ साथ में इनका बच्चा, इन्हीं तीन के इर्द गिर्द ये मूवी घूमती रहती है। साथ में कुछ साइड कैरेक्टर्स भी हैं, जिसमें डेल जो कि फादर इन लॉ हैं जॉन के, उसके अलावा बॉबी हैं, नथन है, ये सारे दोस्तों बहुत कम कम टाइम के लिए आपके मूवी में देखने को मिलेंगे। लेकिन जो मेन कैरेक्टर मूवी में है वो यहीं पे हैं, gerard butler, जिनका बहुत बड़ा नाम है, जो आपको ऐसी मूवीज़ में जो भी होती हैं उनमें लगभग देखने को मिलते हैं, जो भी डिस्ट्रक्शन से रिलेटेड होती हैं और अच्छी एक्टिंग करते हैं। तो इनके इर्द गिर्द ये मूवी भी हुई, साथ में इनका बच्चा और इनकी बीवी। तो मूवी के थोड़े से हम सीन देखते हैं, फिर मैं मूवी का आपको डिटेल में बताऊंगा।
What is it? What's going on?
Train derailed across the highway.
If you are hearing this broadcast, seek shelter immediately.
What do you think it is?
No idea.
Oh my God, John, go!
तो दोस्तों मूवी में आपने अभी तक देखा जितना यहाँ पे जो हमने कुछ सीन्स देखे उसमें दिखाया गया कि आसमान से कुछ बरसता हुआ दिख रहा है। तो यहाँ पे मूवी पूरी इर्द गिर्द इसी के लिए घूमती है। कुछ साइंटिफिक अनुमान लगाते हैं और बोलते हैं कि कुछ ही घंटों में, कुछ दिनों में आसमान से कुछ कॉमेट गिरने वाले, लेकिन कॉमेट कितना बड़ा होगा ये अनुमान नहीं लगा पाते हैं, तो इतने अलर्ट्स नहीं जारी किए जा सकते हैं। पहले से बताते हैं कि आएंगे वो समुद्र के बीच में गिर जाएंगे, जिससे किसी भी चीज़ को कोई भी डिस्ट्रक्शन नहीं होगा और कोई भी हार्म नहीं होगा। लेकिन असलियत कुछ और ही होती है, जहाँ पे न्यूज़ एजेंसीज जो करती हैं कि इनको हंसी मजाक में लेते हैं कि ऐसा कुछ आ रहा है, डिस्ट्रॉय नहीं करेगा कुछ भी। लेकिन जब यहाँ पे जो जॉन गैरेटी हैं, ये एक आर्किटेक्ट होते हैं जो अपना काम कर रहे होते हैं। उसके बाद इनकी वाइफ और ये दोनों अलग रहते हैं, एक साथ नहीं रहते हैं, लेकिन दोनों बच्चे को चाहते हैं। तो जॉन जब अपने बच्चे को मिलने जाता है तो एक छोटी सी पार्टी घर में रखी जाती है, छोटी सी पार्टी रखी जाती है जिसमें कि आसपास के लोग आते हैं और छोटी सी पार्टी के दौरान ही टीवी पे एक अलर्ट आता है। टीवी पे अलर्ट आता है जो कि मोबाइल फ़ोन पे आता है जॉन के कि आपको एक स्पेशल शेल्टर के लिए चुना गया है और ये इनको स्पेशल शेल्टर के लिए क्यों चुना गया है और इनकी जान बचाना चाहती है अमेरिकन एजेंसी, अमेरिकन गवर्नमेंट, लेकिन इनको खुद नहीं पता होता है। तो दूसरे लोग इनसे नाराज़ होने लगते हैं कि ऐसा क्यों, ये जो अलर्ट हो रहा है ये आपके लिए ही क्यों आ रहा है, आपके मोबाइल पे ही क्यों आ रहा है। तो उसी समय एक होता है धमाका जो कि समुद्र में गिरता है, एक छोटा सा कॉमेट जो कि लोग बोलते हैं छोटा सा होगा, लेकिन उसका धमाका जॉन के घर तक आता है। तो सभी लोग काफ़ी भयभीत हो जाते हैं कि ऐसा क्या हो गया। थोड़ा सा और मूवी में देखते हैं, ये जो सीन को आपको देख रहे हैं मूवी में, ये बीच का सीन है, ये स्टार्टिंग का सीन नहीं है।
Get in the back! Cover Nathan!
The only thing people want to talk about today is this interstellar comet called Clark.
NASA's saying it appeared out of nowhere from like a different solar system.
This is the fragment entering the lower atmosphere.
Three, two, one.
तो दोस्तों मूवी में आपने देखा यहाँ पे अभी तक जो हमने ट्रेलर में देखा उसमें बताया कि कॉमेट का नाम जो है कि क्लार्क है। क्लार्क एक कॉमेट होता है, लेकिन ये एक कॉमेट नहीं है, मल्टीपल कॉमेट्स होते हैं जो कि अर्थ की तरफ बहुत तेज़ी से आ रहे होते हैं। और फिर अलर्ट में ये भी बताया जाता है कि अगले 24 घंटे में ये कॉमेट जो है वो अर्थ पे अटैक करेगा, यानी कि अर्थ पे लड़ेगा और इसका जो डायमीटर है वो इतना बड़ा है कि ये पूरी अर्थ को डिस्ट्रॉय कर सकता है। तो जो बड़ी-बड़ी एजेंसीज होती हैं वो सोचती हैं कि कुछ हम जनजाति को, ऐसी जनजाति को बचा लेके जो कि आगे हमारे जो प्रोग्रेस में है, अर्थ के प्रोग्रेस में फिर से काम आए। तो वो अब यहाँ पे बात आती है कि क्यों इनको चुना गया, वो सारी चीज़ें निकल के आती हैं। तो जब ये जाते हैं वहाँ पे शेल्टर के लिए, जैसे ही शेल्टर के लिए चढ़ते हैं वहाँ पे जो आर्मी होती है वो इनको ले जाती है, लेकिन तभी जो इनका बेटा होता है नेथन, उसको दोस्तों होती है बीमारी और उसको चाहिए होते हैं यहाँ पे कुछ इंजेक्शन्स, जो कि इंजेक्शन ये मिस कर सकते हैं। इंजेक्शन जो इंसुलिन के होते हैं वो ये मिस कर देते हैं कार में। तो नेथन की वाइफ साथ में उनका बेटा नेथन, सॉरी दोस्तों जॉन की वाइफ यानी कि एलिसन साथ में नेथन, वो आगे बढ़ते हैं और जॉन बोलता है मैं जो कि इंजेक्शन्स हैं वो मैं लेके आता हूँ। तो जब कार की तरफ जाते हैं तभी यहाँ पे एलिसन और जॉन को पता चलता है कि कोई भी बीमार इंसान शेल्टर में नहीं जा सकता और नेथन को थी बीमारी। तब यहाँ पे जब फिर से जॉन वापस आते हैं तो उन्हें पता चलता है कि उनके बीवी और बच्चे बाहर ही रह गए हैं, उनको नहीं आने दिया गया है। उनके हाथ पे एक बैंड बना जाता है और बैंड वो स्पेशल बैंड होता है जिन लोगों को सेलेक्ट किया जाता है उनके हाथ पे ही वो बैंड बना है जिस पर उसका नाम लिखा होता है। तो जब जॉन को पता चल-, चलता है कि वो प्लेन में नहीं है तो जॉन भी प्लेन से उतर जाता है, लेकिन तभी हफरा तफरी मच जाती है। जिन लोगों को नहीं सेलेक्ट किया गया था वो भी चाहते हैं कि मैं भी शेल्टर में जाऊं और वो लोग वहां पे अफरा तफरी मचा देते हैं, साथ में गोलियां भी बरसाने लगते हैं जिससे कुछ लोगों की जान भी वहां पे चली जाती है और पेट्रोल लीक होने लगता है। पेट्रोल लीक होता ही एरोप्लेन में जो उनका होता है उसमें भी ब्लास्ट होता है। फिर यहाँ पे जॉन अपने बच्चे और बीवी को बचाने के लिए सोचता है अब कैसे बचाया जाए। तभी रास्ते में उन्हें पता चलता है कि एक प्राइवेट एजेंसी है जो कि Greenland ले जा रही है, सारे जो भी चुने हुए लोग हैं उनको Greenland ले जा रही है। और उसी बीच में जो इनके फादर इन लॉ है उनका घर पड़ता है जिनका नाम है डेल, वहाँ पे लेते हैं। तो ये अपने फादर इन लॉ डेल को भी लाने के लिए साथ में कह देते हैं, लेकिन डेल मना कर देते हैं, तो डेल इनके साथ में नहीं आते हैं दोस्तों। तो जो बचते हैं वो जाते हैं दोस्तों नेथन, जॉन, एलिसन, ये तीनों लोग जाते हैं। थोड़ी सी और क्लिप देखते हैं।
An impact.
Where's the explosion?
What's a chunk of rock? Rocks don't explode.
Yeah, tell that to the dinosaurs.
The sky's on fire.
Come on, let's go.
With the largest fragment expected to hit in less than 24 hours, space agencies are expecting an extinction level event.
The greatest chance of survival.
तो दोस्तों इसमें अभी तक आपने यहाँ पे दिखाया गया जो पहला सीन आपको घर में दिखा था, जो चिड़िया उड़ रही थी, वो घर का सीन है। जो पहला सीन जहाँ पे इनको एक्चुअल में मालूम पड़ता है कि ये कॉमेट कितना खतरनाक हो सकता है। उसके बाद में जॉन अपने बीवी बच्चे को लेके कोशिश करता है उस एरोप्लेन तक पहुंचने की जल्दी से जल्दी, ताकि वहां पे पहुंच जाए। लेकिन उसी बीच में कुछ ऐसे अनजान लोग भी होते हैं जो उस इनके हाथ पे जो ब्रेसलेट बना होता है उसको चाहते हैं ताकि वो अमेरिकन एजेंसी के पास जाके उस ब्रेसलेट को दिखा सके और शेल्टर पा सके, यानी कि धोखाधड़ी चालू हो जाती है। साथ में पूरी दुनिया में यानी कि पूरे शहर में अफरा तफरी मच जाती है। जो स्टोर्स होते हैं वहाँ से लोग सामान चुराने लगते हैं ताकि अपने कुछ दिनों का खाना वगैरह बंदोबस्त कर सके, तो वहाँ पे अफरा तफरी मच जाती है। उसी रास्ते में बीच में जॉन से भी ब्रेसलेट छीनने का मौका करते हैं, लेकिन और ये हस्बैंड वाइफ ये थोड़ी देर के लिए अलग हो जाते हैं। जब वहाँ से निकलते हैं पहले शेल्टर से जाने के लिए, तब वहाँ से ये लोग अलग हो जाते हैं। तो जो एलिसन होती है अपने बच्चे के साथ में एक लिफ्ट लेती है, लेकिन लिफ्ट लेने के दौरान जो उसमें आदमी होता है वो थोड़ा सा होता है चालाक। वो सोचता है कि इसकी वाइफ यानी कि एलिसन को बाहर कर दिया जाए और एलिसन का ब्रेसलेट ले लिया जाए और उस ब्रेसलेट के साथ में अपने बच्चे को यानी कि नथन को वो अपना बच्चा दिखाएंगे और आगे जाने की कोशिश करते हैं। लेकिन तभी नथन वहाँ पे जब अमेरिकन एजेंसी के पास में जाता है वहाँ बोल देता है कि ये मेरे असली पेरेंट्स नहीं है। तो अमेरिकन एजेंसी नथन को अपने साथ में रख लेती है और वेट करती है उनके मदर फादर का। तभी वहाँ पे एलिसन और जॉन साथ में मिलते हैं डेल के साथ में। उन्हें पता चलता है कि आगे हमें कैसे जाना है। वो जाते हैं, फिर आगे थोड़ी सी और क्लिप देखते हैं।
The bunkers in Greenland.
We're gonna go. Gotta go now.
Okay. You're such a brave guy, you know that?
I swear I will get us into those bunkers.
तो दोस्तों अंततः वो लोग पहुंच जाते हैं प्लेन की तरफ, लेकिन प्लेन ऑलरेडी ओवरलोडेड होता है और उनका पायलट उन्हें मना कर देता है। लेकिन नेथन, एलिसन और जॉन ये तीनों गाड़ी में प्लेन के सामने अपनी गाड़ी खड़ी कर देते हैं और पायलट को मजबूर करते हैं कि उनको भी साथ में लेके जाए। तो पायलट रेडी हो जाता है इनको भी साथ में लेके, लेकिन उसी टाइम के बीच में जो कॉमेट है, कॉमेट के कुछ टुकड़े जल्दी जल्दी गिरने लगते हैं। इनको नहीं अंदाजा होता है कि कितना जल्दी आने वाला है, लेकिन वो जल्दी आने लगते हैं, जिससे प्लेन डिसबैलेंस होने लगता है। प्लेन डिसबैलेंस होने के साथ में एक कोलैप्स होता है एक बर्फ़ की चट्टान में, जिससे पायलट की मौत हो जाती है। लेकिन जहाँ पे होते हैं तो सारे जो पैसेंजर्स होते हैं वो बच जाते हैं और पास में ही होता है वहाँ पे Greenland का बंकर यानी कि शेल्टर, जिसमें वो जाते हैं उसके अंदर और कुछ के कुछ देर बाद में ही होता है बहुत बड़ा धमाका, बहुत बड़ा धमाका होता है जिससे पूरी दुनिया नष्ट हो जाती है। लेकिन जगह जगह पे शेल्टर बना होता है, हालांकि Greenland में ही नहीं, जगह जगह पूरी दुनिया में लोगों ने अपनी प्रजाति को यानी कि अपने कुछ इंटेलिजेंट लोगों को बचा के रखा होता है ताकि वो आगे की दुनिया को चला सके। तो जब यहाँ से फिर Greenland से जब अलग अलग कॉन्टैक्ट किया जाता है तब उन्हें पता चलता है कि कुछ लोग बचे हुए हैं, पूरी दुनिया नहीं नष्ट हुई है, लेकिन पूरी दुनिया यानी कि लगभग नष्ट हो जाती है इस कॉमेट की वजह से और मूवी का होता है यहाँ पे खात्मा। तो दोस्तों मूवी यहीं पे घूमती है, लेकिन मूवी आपको एंजॉय करने को मिलेगी। थोड़ी सी और देख लेते हैं।
Because we're always gonna be together.
Greenland, rated PG 13, on demand everywhere December 18th.
तो दोस्तों लास्ट में मूवी यहीं पे ख़त्म हो जाती है, जब वो लोग शेल्टर में होते हैं, उसके बाद में अर्थ डिस्ट्रॉय होती है, फिर ये बाहर निकलते हैं। बस मूवी का एंड यहाँ पे दिखा दिया गया है। तो मुझे नहीं लगता इसके आगे इसका सिक्वल बनेगा या दूसरा पार्ट आएगा, क्योंकि मूवी कंक्लूड जाती है लास्ट मोमेंट पे और gerard butler अपने बीवी और बच्चे को बचा लेते हैं। लेकिन बचे हुए लोग यानी कि डेल और उनके और भी जो दोस्त होते हैं, जो उनके पड़ोसी होते हैं, उनका क्या होता है ये मूवी में कहीं पे नहीं दिखाया गया है। साथ में अगर मूवी की बात करें तो मूवी अच्छी है, जैसा कि मैंने बताया। आप इस मूवी को डिस्ट्रक्शन से रिलेटेड अगर लव करते हैं तो देख सकते हैं इस मूवी को एक बार। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, आगे भी ऐसे मैं आपके लिए रिव्यूज़ और सब कुछ लाता रहूँगा। लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट बात जो मैं आपको बताता हूँ, ये मूवी आप देख कहाँ सकते हैं, ये चीज़ें हम बताते थे। ये मूवी आप देख कहाँ सकते हैं, ये मूवी देखी कहाँ जा सकती है। तो दोस्तों ये मूवी अमेज़ॉन प्राइम के लायंस गेट पे फ्री ऑफ कॉस्ट है। अगर आप लायंस गेट पे सब्सक्रिप्शन ले रखा है तो ये फ्री ऑफ कॉस्ट है। वहाँ पे हम चलते हैं, थोड़ा अमेज़ॉन प्राइम की तरफ चलते हैं, यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ आपको। लायंस गेट का अगर आपने फ्री सब्सक्रिप्शन ले रखा है तो ये मूवी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट देखने को मिल जाएगी। Greenland हम देखते हैं ज़रा एक बार।
ये देखिए दोस्तों सब्सक्राइब यहाँ पे लिखा हुआ है ना, देखिए start your Lionsgate play add on subscription and watch now. तो ये सब्सक्रिप्शन आपको अगर आप एयरटेल का कनेक्शन आपने ले रखा है ब्रॉडबैंड का, तो उसके साथ में भी कनेक्शन ये यहाँ पे सब्सक्रिप्शन फ्री रखता है, जस्ट फॉर योर इन्फॉर्मेशन। तो आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए बता दूँ मैं यहाँ पे। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, आगे भी ऐसे वीडियोस आपके लिए आते रहेंगे और आपको रिव्यूज़ मिलते रहेंगे। थैंक यू दोस्तों, देखते रहे तनवीर ट्यूटोरियल। Thank you.